Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. लेकर आपके लिए आए हैं INTEGRATION के कुछ बेहतरीन कंसेप्ट एंड क्वेश्चन। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने ले रहा हूँ, एक स्पेशल टाइप का क्वेश्चन है, आप इसको समझिए। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन लिखा है, question I integration I equals to okay d x upon x और अंडर रूट है, ब्रैकेट के अंदर वन माइनस एक्स की पावर थ्री है। ओके, आपको ये कंसेप्ट दिया गया है, ये क्वेश्चन दिया गया है d x upon x under root one minus x की पावर थ्री। इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे, देखिए इस क्वेश्चन को आपको करने के लिए इसके कई तरीके होते हैं। आप देखा करो, देखो बाहर की टर्म जो है लीनियर है और अंदर की टर्म जो है रूट के अंदर है। ओके, अंदर की जो टर्म है वो क्या है आपके पास रूट के अंदर है। तो इसको करने का आपके पास जो तरीका है वो ये है कि आप इस पूरी रूट की एक्सप्रेशन को क्या ले लीजिए, टी ले लीजिए। ओके, तो क्या लिखेंगे, let under root one minus x cube equal to t, या कुछ लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि वन माइनस एक्स क्यूब को क्या ले लेते हैं, टी का स्क्वायर ले लेते हैं, है ना। तो वन माइनस एक्स क्यूब को आप टी ले लीजिए, या one minus x cube, sorry under root one minus x cube को आप टी ले लीजिए, या वन माइनस एक्स क्यूब को आप टी का स्क्वायर ले लीजिए। ठीक है, अब देखिए क्या करना है, आपके पास यहाँ पे क्या है, dx है, और dx को आपको किससे रिप्लेस करना है, dt से रिप्लेस करना है। ठीक है ना, तो dx को यदि आपको dt से रिप्लेस करना है तो जो आपने लिख रखा है इसको आप डिफरेंशिएट कर दीजिए किसके रिस्पेक्ट में, x के रिस्पेक्ट में। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon two under root one minus x cube, और वन का हो जाएगा जीरो, है ना, और एक्स क्यूब का कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब का हो जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। थोड़ा सा जगह चाहिए यहाँ पे, मैं इसको मिटा के लिखता हूँ। तो कितना हो जाएगा, मैंने बताया था minus, sorry one upon two only, not minus. Okay yes, तो कितना हो जाएगा one upon two under root one minus x cube और minus three x square. Okay, is equals to हो गया कितना, d t by d x. But आपको चाहिए क्या है, आपको चाहिए d x upon one minus x cube ही चाहिए ना, तो इसलिए d x upon under root one minus x cube, ठीक है ना, d x upon one minus x cube equal to कितना हो जाएगा, साथ में डी एक्स तो आ ही गया है, ये हो जाएगा two d t, two d t upon में माइनस थ्री और एक्स का स्क्वायर, ये बन गया, इतना आपके पास बन गया माइनस थ्री एक्स का स्क्वायर। ठीक है, ये आपने बना लिया है। चलिए अब इसको पुट कर देता हूं मैं INTEGRATION में। तो INTEGRATION में पुट करूंगा तो क्या हो जाएगा, देखिए I is equal to d x की वैल्यू मेरे पास कितनी है, टू अपॉन थ्री को बाहर ले लो, बल्कि माइनस टू बाई थ्री कर लो क्योंकि माइनस भी बाहर है। तो minus two by three d x की जगह कितना बच गया है, d t upon x square, d t upon x square d x की जगह, और ये क्या बैठा है, एक और एक्स बैठा है, ठीक है ना, ये और एक्स बैठा है, और वन माइनस एक्स क्यूब क्या था अपना, टी था, ठीक है ना, वन माइनस एक्स क्यूब क्या था, टी था अपने पास में। तो I is equals to Minus two by three, I is equal to minus two by three d t upon में, ए भाई साहब ये टी कहाँ से आ गया, one upon one minus x cube जो है वो तो डी टी हो चुका है, टी को लेने की ज़रूरत नहीं है सॉरी, क्योंकि directly d x upon one minus x cube जो है वो कितना हो चुका है, डी टी हो चुका है ना, ये तो देखिए two d t upon three x square, जी हाँ। तो अब देखिए ये कितना बन जाएगा, एक्स क्यूब बन गया है, ये कितना बन गया एक्स क्यूब। अब आप देखिए यहाँ पे आपने वन माइनस एक्स क्यूब को क्या माना था, टी स्क्वायर माना था, तो I is equal to minus two upon three, ये कितना बन जाएगा, ये आपके पास में बन जाएगा एक्स क्यूब कितना हो जाएगा वन प्लस टी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा one plus t square, okay, one plus t square या वन माइनस टी स्क्वायर, एक minute, one minus t square बनेगा, yes one minus t square, क्योंकि एक्स क्यूब जो यहाँ से आएगा देख लीजिए यहाँ से, तो एक्स क्यूब इक्वल टू कितना मिलेगा वन माइनस टी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए I is equal to minus two by three, इसको मैं लिख सकता हूँ डी टी अपॉन, इधर डी टी छूट गया सॉरी, डी टी अपॉन, ठीक है ना, ये है कितना अपने पास वन का स्क्वायर हो गया, वन का स्क्वायर और माइनस टी का स्क्वायर। अब आप यहाँ पे फॉर्मूला लगा सकते हैं वन अपॉन टू ए है ना, one upon two a log of a minus x upon log of a plus x. तो इस फॉर्मूले को मैं आगे लेकर के चलता हूँ इसको, चलिए इस एक्सप्रेशन को मैं नेक्स्ट पेज में लेके चलूँगा, तो ये क्या बनेगा देखेंगे। हाँ ये हो गया, चलिए तो देखिए क्या बनेगा, I is equal to minus two by three into one upon two a, तो two into one two a हो गया, लॉग ऑफ है ना a square minus x square है, तो log of a minus x upon a plus x, log of तो one plus t upon one minus t, ये फॉर्मूला बनता है, प्लस सी कर दीजिए, सो ये कितना हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, minus one upon three log of one plus t upon one minus t, तो वन, ठीक है ना, प्लस टी की वैल्यू कितनी ली थी हम लोगों ने शुरुआत में, आपको याद होगा, तो टी की वैल्यू हम लोगों ने ली थी under root one minus x cube, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम पुट करने वाले हैं under root one minus x cube upon one minus under root one minus x cube और प्लस का कितना सी, यही आपका आंसर आएगा। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास क्या है, माइनस साइन है, तो इस माइनस साइन को डिसॉल्व कर दो, इसके अंदर ले आओ तो लॉग की प्रॉपर्टी से पलट जाएगा। So one upon three log of ऊपर माइनस वाला आ जाएगा, one minus under root one minus x cube upon one plus under root, एक मिनट, हाँ one plus under root one minus x cube, बिल्कुल सही। तो ये प्लस सी लगा दीजिए, यही आपका फाइनल आंसर बनेगा। So this is done.